जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का ba semester wala में। आज के इस क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं ba 6th semester co curricular course के अंदर आपका एग्जाम होता है communication skills and personality development का। ये जो question paper है महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी का question paper है। पेपर भेजने वाले का नाम है भैया सुभाष जी, ठीक है। आ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जो भी महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के छात्र छात्रा हैं, ठीक है, आपके इसमें मैं बता दूं कुल आपके इसमें हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे गए थे। कितने प्रश्न आपके सही किए हैं, ठीक है, आप अपना आंसर की मिला लेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और जो जिनका एग्ज़ाम नहीं हुआ है, जो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है, और जिनका एग्ज़ाम हो गया है उनसे भी रिक्वेस्ट है, व्हाट्सएप पर इसे सेंड कर देंगे, ठीक है, वो अपना आंसर की मिला लेंगे। जिनका एग्ज़ाम नहीं हुआ है वह देख लेंगे। बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं इसमें हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं, ठीक है। मैं बता दूंगा आपको कितने प्रश्न इसमें रिपीट हुए हैं, और कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो हर कॉलेज में, हर विश्वविद्यालय में हर साल पूछे जाते हैं, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। यदि आप इस प्रश्न पत्र को 2025, 26, 27, 28 देख रहे हैं, जब भी देखेंगे आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं आपका क्या पूछा गया था। पहला प्रश्न पूछा था, कौन सा सांस्कृतिक कारक छात्र की अधिगम क्षमता को अत्यधिक प्रभावित कर सकता है? तो भाषा जो होता है यह प्रभावित कर सकता है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले का ऑप्शन नंबर ए राइट है। दूसरा प्रश्न आपका पूछा गया था इसमें, एक बालक के व्यक्तित्व के, व्यक्तित्व मतलब पर्सनालिटी, ठीक है, एक बालक के पर्सनालिटी के मापन की सर्वाधिक व्यक्तिनिष्ठ विधि है, कौन सी विधि है? तो प्रश्नावली विधि है, ठीक है। सी ऑप्शन राइट आपका दूसरे का। चले आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रश्न देखते हैं आपको क्या पूछा गया है इसमें। प्रश्न नंबर तीन पूछा गया था, अंतर्मुखी व्यक्तित्व एवं बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया है? मतलब यानी जो आपका, अ, इसमें पूछा गया है इंट्रोवर्ट जो, अ, आपका पर्सनालिटी है और जो आपका एक्सट्रोवर्ट पर्सनालिटी है उसका वर्गीकरण किसने किया है? तो, अ, जुंग ने किया है, ठीक है। बी ऑप्शन राइट आपका तीसरे का, ठीक है। चले, ये प्रश्न भी आपका हर एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट था। अगर आपने, मैंने जितने भी question paper सॉल्व कराए थे अगर आपने देखा होगा तो आपका एग्जाम काफ़ी शानदार गया होगा। चले, चौथा प्रश्न आपका पूछा गया था, व्यक्तित्व यानी पर्सनालिटी के पांच बड़े लक्षणों में व्यक्तित्व के कितने बुनियादी आयाम हैं? तो इनके कुल पांच बुनियादी आयाम होते हैं। डी ऑप्शन राइट आपका चौथे का। प्रश्न नंबर पाँच आपका इसमें पूछा गया था, कौन सा व्यक्तित्व गुण, ठीक है, कौन सा पर्सनालिटी गुण अत्यधिक बहिर्मुखता और अत्यंत, सॉरी, अत्यधिक ब-, अंतर्मुखता के बीच की सीमा को दर्शाता है? तो यह आपका खुला व्यक्तित्व है, ठीक है, ओपननेस जिसे बोलते हैं। सी ऑप्शन राइट था आपका पांचवे का।
देखिए ये सारे प्रश्न कहीं ना कहीं आपके दोहराए गए हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन व्यक्तित्व के पांच बड़े लक्षणों में से नहीं है? तो इसमें आपका जो सहमतता है ये आपके व्यक्तित्व के पांच बड़े लक्षणों में से नहीं था। बी ऑप्शन राइट आपका छठवें का। प्रश्न नंबर सात पूछा गया था, किस व्यक्तित्व गुण को उच्च स्तर की विचारशीलता, अच्छे आवेग नियंत्रण और लक्ष्य निर्देशित व्यवहार द्वारा परिभाषित किया गया है? तो कर्तव्य निष्ठा के द्वारा। सी ऑप्शन राइट है आपका सातवें का। प्रश्न नंबर आठ आपका क्या पूछा गया था, व्यक्तित्व यानी जो आपका पर्सनालिटी है यह आनुवंशिकता और पर्यावरण का उत्पाद है, ठीक है। डी ऑप्शन राइट है आपका आठवें का। चलिए प्रश्न नंबर नौ आपका क्या पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्मुखी व्यक्तित्व की विशेषता नहीं है? तो आत्मकेंद्रित, ए ऑप्शन राइट है आपका नौवें का। चलिए प्रश्न नंबर दस आपका क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसे व्यक्तित्व की अवधारणा के अंतर्गत शामिल नहीं किया जा सकता है? तो जो आपके व्यक्ति के निर्णय लेने का तरीका है, ठीक है, इसे पर्सनालिटी की अवधारणा के अंतर्गत शामिल नहीं किया जा सकता है। सी ऑप्शन राइट है आपका दसवें का। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह क्या पूछा गया था, व्यक्तित्व यानी पर्सनालिटी के पांच बड़े लक्षणों को याद रखने के लिए निम्नलिखित में से किस संक्षिप्त शब्द का उपयोग किया जाता है? तो बिल्कुल आपने जो आंसर लगाया है बी, ये आपका राइट है ग्यारह का। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए प्रश्न नंबर बारह आपका क्या पूछा गया था, किस व्यक्तित्व गुण में, किस पर्सनालिटी गुण में उदासी या भावनात्मक अस्थिरता शामिल है? तो यह आपके मनोविक्षुब्धता में शामिल है। ये ऑप्शन राइट आपका बारह का। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तेरह आपका क्या पूछा है, दयालुता किस व्यक्तित्व गुण की विशेषता है? यानी जो काइंडनेस है यह कैसी पर्सनालिटी गुण की विशेषता है? तो यह सहमतता की विशेषता है। ये ऑप्शन राइट है आपका तेरह का। प्रश्न नंबर चौदह पूछा गया था, बचपन में व्यक्तित्व होता है यानी बचपन में पर्सनालिटी कैसी होती है? बहिर्मुखता होता है, ठीक है, एक्सट्रोवर्ट होता है। बी ऑप्शन राइट है आपका चौदह का। प्रश्न नंबर पंद्रह पूछा गया था, व्यक्तित्व सौंदर्य का क्या तात्पर्य है, पर्सनल ग्रूमिंग का क्या तात्पर्य होता है? तो आकर्षक व्यक्तित्व के लिए व्यक्तिगत स्वच्छता बनाए रखना, दांत साफ करना, नाखून काटना, तो ये सभी डी ऑप्शन राइट है आपका पंद्रह का। प्रश्न नंबर सोलह क्या पूछा गया था, कारपोरेट सेटिंग में पहनने के लिए सबसे पसंदीदा पोशाक कौन सी है? तो औपचारिक है, ठीक है, ए ऑप्शन राइट है आपका, बिजनेस फॉर्मल्स होते हैं, ए ऑप्शन राइट है सोलह का।
प्रश्न नंबर सत्रह पूछा गया था, महिलाओं को सामान्य साक्षात्कार के लिए कौन से जूते पहन, कौन से जूते पसंद करने चाहिए? तो कैजुअल शूज को, ठीक है, डी ऑप्शन राइट है आपका। देखिए अगर यहाँ आपके लो हील्स लिखा रहता, ठीक है, तो ये आपका सी ऑप्शन राइट रहता, लेकिन ऊंची हील का नहीं होता है, ठीक है, तो कैजुअल शूज है, डी ऑप्शन राइट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर अट्ठारह क्या पूछा गया था, अच्छी व्यक्तिगत स्वच्छता अपनाने से क्या लाभ है? क्या लाभ होता है भैया? तो आत्मसम्मान में सुधार होता है, दूसरों को आपके बारे में बेहतर धारणा होगी, बेहतर स्वस्थ होगा। डी ऑप्शन राइट है आपका अट्ठारह का। प्रश्न नंबर उन्नीस क्या पूछा गया, अंदर से अच्छी पर्सनल ग्रूमिंग बनाए रखने का एक उदाहरण है, कौन सा उदाहरण है? नियमित रूप से विटामिन का सेवन करें, अच्छे आहार लेना चाहिए, पर्याप्त आराम करना। डी ऑप्शन राइट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर बीस क्या पूछा गया है, त्वचा को नमी युक्त बनाए रखने के लिए क्या नहीं करना चाहिए? निगेटिव प्रश्न पूछा है, क्या नहीं करना चाहिए? तो हर समय गर्म पानी से स्नान नहीं करना चाहिए। सी ऑप्शन राइट है आपका बीस का। प्रश्न नंबर इक्कीस क्या पूछा है, शरीर की दुर्गंध को रोका जा सकता है, कैसे रोका जा सकता है? नियमित स्नान करके, बिल्कुल, डिओड्रेंट के प्रयोग से, बिल्कुल, बॉडी मिस्ट के प्रयोग से, यानी डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न नंबर बाईस पूछा गया था, दांतों को स्वस्थ बनाए रखना और सांसों को ताज़ा रखना कहलाता है, तो ओरल हाइजीन बोलते हैं। बी ऑप्शन राइट है, ये भी आपका फेवरेट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा गया है। प्रश्न नंबर तेईस है, दांतों को अच्छी स्वस्थ स्थिति में रखने के लिए नियमित रूप से जरूरी है, तो दांतों की उचित देखभाल जरूरी है। सी ऑप्शन राइट है तेईस का। प्रश्न नंबर चौबीस पूछा गया, अच्छे सौंदर्य को प्रदर्शित करने के लिए निम्न में से क्या नहीं किया जाना चाहिए? तो फीके जूते पहनना, ठीक है, सी ऑप्शन राइट है आपका चौबीस का। प्रश्न नंबर पच्चीस क्या पूछा गया है, व्यक्तिगत स्वच्छता से क्या तात्पर्य है? पर्सनल ग्रूमिंग से क्या तात्पर्य भैया बताइए आप लोग, ठीक है, सॉरी पर्सनल हाइजीन है, ठीक है, स्वच्छता हाइजीन होगा। व्यक्तिगत स्वच्छता से क्या तात्पर्य होता है? तो इसमें आपका अच्छे स्वास्थ्य व प्रसन्नता के लिए शरीर की साफ सफाई व उचित देखभाल और हाथ धोना, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा आपका। प्रश्न नंबर छब्बीस पूछा गया था, इनमें से कौन सा किसी भी संगठन के लिए महत्वपूर्ण है? तो सामूहिक चर्चा, बी ऑप्शन राइट है आपका, ग्रुप डिस्कशन। चले प्रश्न नंबर सत्ताईस पूछा गया है, इनमें से कौन सा गुण सामूहिक चर्चा के लिए महत्वपूर्ण है? क्या है? तो भावनात्मक स्थिरता जरूरी होती है, ठीक है, द्वेष भाव नहीं होना चाहिए, ज्ञानता और आक्रामकता बिल्कुल नहीं, तो ए ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है। चले प्रश्न नंबर अट्ठाईस पूछा गया था, समूह चर्चा यानी ग्रुप डिस्कशन में इनमें से किससे बचना चाहिए? तो ग्रुप डिस्कशन में हमेशा तेजी से बोलने से बचना चाहिए, यानी जल्दी जल्दी बोलने से बचना चाहिए, ठीक है। चलिए सी ऑप्शन राइट है आपका।
प्रश्न नंबर उनतीस क्या है? ये भी फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है, ये तो एकदम फेवरेट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जा रहा है। बहुत सारे क्वेश्चन आपके दोहराए गए हैं, ठीक है। अगर आपने question paper देखा होगा, काफ़ी शानदार एग्जाम किया होगा। उनतीस नंबर प्रश्न पूछा है, नौकरी के लिए साक्षात्कार यानी इंटरव्यू आमतौर पर कितना लंबा होता है? तो नौकरी के लिए जो इंटरव्यू होता है तीस मिनट का होता है। ये ऑप्शन राइट आपका उनतीस का। प्रश्न नंबर तीस है, इनमें से कौन साक्षात्कार यानी इंटरव्यू की तैयारी का एक चरण नहीं है? देखिए नकारात्मक होना ये इंटरव्यू की तैयारी का आपका, ठीक है, चरण नहीं हो सकता है। सी ऑप्शन राइट है आपका, बिल्कुल तीस, तीस का सी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर इकतीस है, इनमें से कौन सा दस्तावेज आपकी साक्षात्कार फाइल में होना आवश्यक नहीं है? साक्षात्कार फाइल माने आपका जो इंटरव्यू फाइल है, ठीक है, इसमें आपका आवश्यक नहीं, क्या आवश्यक नहीं होता है बताएं? तो बिल्कुल परिवार की फोटो आवश्यक नहीं होता है। सी ऑप्शन राइट है इकतीस का। प्रश्न नंबर बत्तीस है, इनमें से कौन सा साक्षात्कार का एक प्रकार नहीं है? तो देखिए जो आपका म्यूजिक इंटरव्यू है ये भी फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है, हर बार हर एग्जाम में पूछा गया है। सी ऑप्शन राइट आपका बत्तीस का। प्रश्न नंबर तैंतीस क्या है आपका, किस प्रकार के साक्षात्कार में वह प्रक्रिया शामिल होती है जिसमें नौकरी आवेदक की रोजगार योग्यता का मूल्यांकन किया जाता है? तो स्क्रीनिंग साक्षात्कार होता है, बी ऑप्शन राइट है तैंतीस का। प्रश्न नंबर चौंतीस क्या पूछा है, स्क्रीनिंग साक्षात्कार में कितनी शैलियों का उपयोग किया जाता है? तो स्क्रीनिंग साक्षात्कार में दो शैलियों का उपयोग किया जाता है, ए ऑप्शन राइट है चौंतीस का। प्रश्न नंबर पैंतीस पूछा गया, इनमें से किस साक्षात्कार में अपमान सामान्य बात है, यानी किस इंटरव्यू में अपमान सामान्य बात है? तो प्रतिबल तनाव साक्षात्कार में, ठीक है, बी ऑप्शन राइट है, स्ट्रेस इंटरव्यू में, ठीक है, ध्यान रखेंगे बी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर छत्तीस पूछा गया है, इनमें से किसमें से सॉरी इनमें से किसमें एक से अधिक अभ्यर्थियों का साक्षात्कार लिया जाता है? तो आपका इसमें जो ग्रुप इंटरव्यू होता है इसमें लिया जाता है, बिल्कुल राइट आंसर है आपका ए ऑप्शन राइट, समूह साक्षात्कार। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन है, सैंतीस नंबर, इनमें से कौन सा साक्षात्कार यानी इंटरव्यू दूर के उम्मीदवार के लिए लिया जाता है? तो जो टेलीफोन साक्षात्कार होता है, टेलीफोनिक इंटरव्यू दूर के साक्षात्कार के लिए लिया जाता है, बी ऑप्शन राइट है सैंतीस का। प्रश्न नंबर अड़तीस क्या है, रिज्यूम शब्द किस भाषा से लिया गया है? फेवरेट क्वेश्चन है, हर साल पूछा जाएगा, ध्यान रखेंगे, फ्रेंच है, डी ऑप्शन राइट है अड़तीस का। प्रश्न नंबर उनतालीस है, करिकुलम विटाए किस भाषा का शब्द है? ये भी फेवरेट है, हर एग्जाम में पूछा गया है, लैटिन, ए ऑप्शन राइट आपका उनतालीस का। प्रश्न नंबर चालीस है, रिज्यूम में किसका उल्लेख नहीं किया जाता है? तो रिज्यूम में पता, आपका एड्रेस का उल्लेख नहीं किया जाता है, ए ऑप्शन राइट है चालीस का। बाकी आपकी एज क्या है, आपकी राष्ट्रीयता, आप, आप किस देश के हैं, आपका एक्सपीरियंस कितना है, ठीक है, ये सभी मांगा जाता है। प्रश्न नंबर इकतालीस क्या है, लिंक्डइन पर आप अधिकतम कितने समूह में शामिल हो सकते हैं? फिफ्टी, पचास, सी ऑप्शन राइट आपका इकतालीस का।
प्रश्न नंबर बयालीस का पूछा है, लिंक्डइन उत्तरों में, तो ये दो लाख उत्तरों का डाटाबेस है, ठीक है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, सॉरी बीस लाख प्लस उत्तर को, ठीक है, चलिए ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आपका तिरालीस है, इसमें ए ऑप्शन राइट है बयालीस का। प्रश्न नंबर तिरालीस क्या पूछा गया है, साक्षात्कार कौशल के कितने प्रकार होते हैं? साक्षात्कार कौशल के आपके आमने सामने साक्षात्कार होता है, फेस टू फेस, बिहेवियरल भी होता है यानी व्यवहारिक, दूर भाषा पर भी होता है यानी टेलीफोनिक पर भी, तो डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर आपका फोर्टी फोर है, चौवालीस नंबर, इंटरव्यू शब्द लिया गया है, फेवरेट क्वेश्चन है, हर बार पूछा जाएगा, ध्यान रखेंगे। इंटरव्यू फ्रेंच से लिया गया, बी ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर आपका फोर्टी फाइव क्या पूछा गया है, साक्षात्कार के लिए सफल रणनीतियाँ क्या है? तो सफल रणनीतियाँ होती हैं व्यक्तिगत तालमेल, अच्छे नेत्र संपर्क यानी गुड आई कांटेक्ट होता है, मुख्य बिंदु पर स्पष्ट जानकारी, तो डी ऑप्शन राइट है आपका। चले प्रश्न नंबर छियालीस क्या है आपका, साक्षात्कार शब्द का तात्पर्य निम्न में से होने वाली बातचीत से है। तो साक्षात्कार करता और साक्षात्कारदाता ये दोनों, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा आपका छियालीस का। प्रश्न नंबर सैंतालीस पूछा गया, समूह चर्चा में संवाद करना चाहिए। तो समूह चर्चा में हमेशा ज्ञान से ठीक है संवाद करना चाहिए, अज्ञानता से नहीं बोलना चाहिए, विरोधा विरोध भाव से भी नहीं बोलना चाहिए, लंबे वाक्यों में भी नहीं, ज्ञान से बोलना चाहिए, सी ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर अड़तालीस, समूह चर्चा के दौरान प्रतिभागी करते हैं, बहुत से विषयों पर चर्चा करते हैं, ये ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर उनचास है, निम्नलिखित में से कौन लिंक्डइन का सबसे अच्छा वर्णन करता है? एक पेशेवर नेटवर्किंग साइट है, ठीक है, ये प्रोफेशनल नेटवर्किंग साइट है, ध्यान रखेंगे, बी ऑप्शन राइट है उनचास का। प्रश्न नंबर पचास है, लिंक्डइन को किस वर्ष शुरू किया गया था? तो पाँच मई दो हज़ार तीन को शुरू किया गया था, ये ऑप्शन राइट है पचास का। प्रश्न नंबर इक्यावन क्या पूछा गया है आपका, फिफ्टी वन, संगठनात्मक व्यवहार है, यानी संगठनात्मक व्यवहार आपका क्या है? तो कला और विज्ञान दोनों है, यह भी फेवरेट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा गया है, हर कॉलेज में हर एग्जाम में, ठीक है। देखिए किसी भी आप कॉलेज के हो ध्यान रखेंगे, ये इम्पोर्टेंट है, ये सारे प्रश्न दोहराए जाते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। संचार की शुरुआत होती है, तो जो संचार की शुरुआत है विचार की उत्पत्ति से होती है, बिल्कुल बी ऑप्शन राइट है बावन का। प्रश्न नंबर तिरपन क्या है, फिफ्टी थ्री, संगठनात्मक व्यवहार को प्रभावित करने वाली शक्तियां हैं, तो लोग हैं, पर्यावरण है, तकनीकी है, टेक्नोलॉजी है, यानी ये सभी, ठीक है। चलें प्रश्न नंबर फिफ्टी फोर है, चौवन नंबर, संगठनात्मक व्यवहार संगठन में, तो संगठन में मानव यानी ह्यूमन बिहेवियर, ठीक है, मानव व्यवहार का अध्ययन है। संगठनात्मक व्यवहार में मानव व्यवहार का अध्ययन है। सी ऑप्शन राइट है चौवन का। प्रश्न नंबर पचपन है, शारीरिक भाषा बॉडी लैंग्वेज का वर्णन करने के लिए किस तकनीकी शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो काइनेसिक्स का प्रयोग किया जाता है। सी ऑप्शन राइट है आपका पचपन का। प्रश्न नंबर छप्पन पूछा गया, प्रॉक्सेमिक्स शब्द किसने गढ़ा? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हमेशा पूछा जाता है, ध्यान रखेंगे। Edward T Hall, ये ऑप्शन राइट है छप्पन का। प्रश्न नंबर संतावन क्या भैया, हैप्टिक्स क्या है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह भी हमेशा पूछा जा रहा है, पूछेगा, ठीक है। स्पर्श का अध्ययन है, सी ऑप्शन राइट है संतावन का। प्रश्न नंबर अंठावन क्या है आपका, काइनेसिक्स शब्द का आविष्कार किसने किया? किसने किया भैया? रे बर्डविस्टेल ने किया। डी ऑप्शन राइट है आपका अंठावन का। प्रश्न नंबर उनसठ क्या है, प्रॉक्सेमिक्स क्या है? ये भी हमेशा पूछा जाता है। मानव अंतःक्रियाओं में स्थान के उपयोग का अध्ययन है, ये ऑप्शन राइट है उनसठ का। प्रश्न नंबर साठ पूछा गया है, नेत्र व्यवहार यानी आई बिहेवियरल का अध्ययन कहलाता है, तो आक्यूलेसिक्स कहलाता है, ये ऑप्शन राइट है आपका साठ का। प्रश्न नंबर इकसठ क्या है, रंगों के माध्यम से संचार के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? यानी रंगों के माध्यम से कम्युनिकेशन के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो क्रोमेटिक्स का प्रयोग किया जाता है, ए ऑप्शन राइट है इकसठ का। प्रश्न नंबर बासठ क्या है, संचार में समय की भूमिका का अध्ययन है, तो कालक्रम, ठीक है, जो कालक्रम है संचार में समय की भूमिका का अध्ययन है, बी ऑप्शन राइट है बासठ का। प्रश्न नंबर तिरसठ है, निम्नलिखित में से कौन सा पैरा लैंग्वेज में शामिल नहीं है? मौखिक बातचीत, ठीक है, वर्बल इंटरेक्शन जो होता है ये आपके पैरा लैंग्वेज में शामिल नहीं है, बी ऑप्शन राइट है। आवाज़ की गुणवत्ता, भाषण की दर, आवाज़ का उतराव चढ़ाव ये पैरा लैंग्वेज में शामिल होते हैं, ध्यान रखिएगा। चौंसठ नंबर प्रश्न है, एक यानी एक आत्मविश्वासी वक्ता दर्शकों की आंखों में देखता है, ए ऑप्शन राइट है चौंसठ का, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रश्न आपका हमेशा पूछा जाएगा, ध्यान रखेंगे। पैंसठ नंबर प्रश्न क्या है, संवाद रहित चित्र, देखिए चित्र पूछा है, ठीक है, संवाद रहित चित्र किस प्रकार के संचार का उदाहरण है? जब संवाद रहित चित्र है तो क्या नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होगा, ठीक है, अशाब्दिक संचार बोलते हैं, डी ऑप्शन राइट होगा आपका। प्रश्न नंबर सिक्सटी सिक्सटी सिक्स है, छाछठ नंबर, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए आवश्यक चीज़ें हैं, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए आवश्यक चीज़ें कंप्यूटर, वेबकैम, माइक्रोफोन, ये सभी होना चाहिए, डी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी सेवन यानी आपका सड़सठ नंबर प्रश्न क्या है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के अनुप्रयोग क्षेत्र हैं, तो कौन सा है बताइए आप सभी लोग। दूरस्थ शिक्षा, टेलीमेडिसिन और बिजनेस, ये सभी हो जाएंगे। डी ऑप्शन राइट है आपका सड़सठ का। चलिए प्रश्न नंबर अड़सठ क्या है, सिक्सटी एट, टेलीफोन पत्र तथा ईमेल उदाहरण है, तो ये चैनल के उदाहरण है। डी ऑप्शन राइट है अड़सठ का, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर उनहत्तर क्या है, गूगल की वीडियो शेयरिंग वेबसाइट है जो उपयोगकर्ता को अपने वीडियो अपलोड करने की अनुमति देता है, तो जिस पर आप ये देख रहे हैं वही है, यानी यूट्यूब है। उनहत्तर का ऑप्शन नंबर ए राइट है। प्रश्न नंबर सत्तर है, संचार कौशल महत्वपूर्ण है किसी भी व्यवसाय और व्यापार में, ठीक है। communication skills व्यवसाय और सॉरी व्यवसाय और व्यापार दोनों में होता है, ठीक है। चलें B option right, sorry C option right है आपका, ए और बी दोनों। प्रश्न नंबर इकहत्तर क्या है, संचार की प्रक्रिया में यानी कम्युनिकेशन की प्रक्रिया में एनकोडिंग का मतलब है, तो इसका मतलब होता है प्रतीकों के द्वारा किसी विचार को व्यक्त करना, ठीक है। ध्यान रखेंगे एनकोडिंग क्या है, प्रतीकों के द्वारा विचारों को व्यक्त करना। प्रश्न नंबर 72 पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन संचार प्रक्रिया का तत्व नहीं है, तो देखिए जो आपका सुदृढ़ीकरण है ये आपका, ठीक है, संचार प्रक्रिया का तत्व नहीं है। communication skills जो है उसका कम्युनिकेशन जो प्रोसेस है इसका ये तत्व नहीं है। बी ऑप्शन राइट है बहत्तर का। प्रश्न नंबर आपका 73 पूछा गया है, प्रेषक संदेश की प्रतिक्रिया को कहा जाता है, यानी जो आपका सेंडर मैसेज होता है उसकी जो फीडबैक होती है, उसका जो रिस्पॉन्स होता है उसकी, ठीक है, फीडबैक को क्या कहा जाता है, रिस्पॉन्स को क्या कहा जाता है, ठीक है, तो इसको कहा जाता है प्रतिपुष्टि, फीडबैक बोला जाता है, ठीक है। प्रेषक संदेश यानी सेंडर मैसेज की जो रिस्पॉन्स होता है उसे फीडबैक बोला जाता है, ठीक है। तिहत्तर का ए ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर 74 क्या है, चौहत्तर नंबर प्रश्न पूछा गया है, बातचीत करना किस प्रकार के संचार के अंतर्गत आता है, तो बातचीत करना जो है यह आपका मौखिक, ठीक है, वर्बल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर 75 है, निम्नलिखित में से सबसे अधिक प्रभावी क्या है, तो जो आपका रिटर्न होता है, लिखित, लिखना, ये आपका सबसे अधिक प्रभावी होता है। बी ऑप्शन राइट है 75 का। प्रश्न नंबर छिहत्तर क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा संचार में एक पराभाषिक संकेत है, तो स्वरलय, ठीक है, टोनिक पिच बोलते हैं। सी ऑप्शन राइट है छिहत्तर का। प्रश्न नंबर सतहत्तर क्या पूछा गया, बातचीत करना किस प्रकार के संचार के अंतर्गत आता है, तो ये वर्बल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आता है, मौखिक संचार। प्रश्न नंबर अठहत्तर पूछा गया, अच्छा तकनीकी लेखन कैसे प्राप्त किया जाता है, तो अभ्यास से प्राप्त किया जाता है, बिल्कुल बी ऑप्शन राइट है अठहत्तर का। प्रश्न नंबर उन्यासी क्या है, सेवेंटी नाइन, टेलीफोन पत्र और ईमेल किसके उदाहरण है, अभी मैंने ऊपर आपको पढ़ाया है, डी ऑप्शन राइट आपका उन्यासी का।
प्रश्न नंबर अस्सी क्या पूछा गया है, बहुत ही शानदार प्रश्न है, ठीक है। पत्र के माध्यम से दो व्यक्तियों के बीच संचार का एक उदाहरण है, तो एक पारस्परिक, ठीक है, पारस्परिक मौखिक संचार का उदाहरण है, सी ऑप्शन राइट है आपका। अच्छा, इसमें देखिए इंग्लिश वाले बच्चे इनका गलत हो गया होगा, ठीक है। देखिए आपका इंग्लिश वाले में जो ए ऑप्शन है और ऑप्शन नंबर सी, ये दोनों सेम लिखा गया है इंग्लिश में, लेकिन हिंदी में आपका अलग है, ठीक है। तो सी हमारा राइट है। इंग्लिश वाले बच्चे जो सी ऑप्शन लगाए होंगे उनको नंबर मिलेगा, ए ऑप्शन जिन्होंने लगाया वो उनका गलत हो गया होगा। प्रश्न नंबर इक्यासी क्या पूछा गया है, आवाज़ में स्वर के उतराव चढ़ाव को कहते हैं, आवाज़ का उतराव चढ़ाव कहते हैं, इक्यासी का बी ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर 82 बयासी नंबर, संचार शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है? कम्युनिकेशन शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है भैया? तो लैटिन शब्द से, सी ऑप्शन राइट है आपका बयासी का। प्रश्न नंबर तिरासी क्या पूछा गया है आपका, निम्न में से कौन संचार के यानी कम्युनिकेशन के सेवन सी एस में शामिल नहीं है? चरित्र, ठीक है, कैरेक्टर, सी ऑप्शन राइट है आपका तिरासी का। प्रश्न नंबर चौरासी क्या पूछा गया है, अशाब्दिक संचार नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का प्रत्यक्ष एवं सशक्त रूप क्या है? तो आंखों से संपर्क है, eye contact, C option right है चौरासी का। प्रश्न नंबर पचासी क्या पूछा गया है आपका, इनमें से कौन सा सुनने की प्रक्रिया का एक चरण नहीं है? तो बात बंद करना, ये ऑप्शन राइट है आपका पचासी का। प्रश्न नंबर छियासी है, प्रत्याशित स्वर बढ़ावा देता है, तो यह उत्तेजना को बढ़ावा देता है, ठीक है, बी ऑप्शन राइट है, एक्साइटमेंट को बढ़ावा देता है। चले प्रश्न नंबर 87 क्या है, आवाज़ के भावों को परखा जा सकता है, आवाज़ के लहजे से परखा जा सकता है, ए ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर 88 क्या है, ईमेल भेजने के लिए निम्न में से क्या अनिवार्य है? प्रेषक की ईमेल आईडी अनिवार्य है, ए ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर आपका नवासी क्या पूछा गया, हटाए गए ईमेल संग्रहित होते हैं, तो ड्राफ्ट में नहीं होते हैं, ठीक है, ट्रैश में होते हैं। जब आप ईमेल डिलीट किए होंगे तो वो पहले ट्रैश में जाते हैं, फिर तीस दिन बाद वो डिलीट हो जाता है। बी ऑप्शन राइट है नवासी का। प्रश्न नंबर नब्बे आपका क्या पूछा, प्राप्त मेल को किसी अन्य व्यक्ति को भेजने के लिए आपको संदेश को फॉरवर्ड करना होगा, ठीक है, कॉपी नहीं करेंगे भैया, फॉरवर्ड करेंगे यानी अग्रेषित, बी ऑप्शन राइट है। आपके पास ईमेल आया है, किसी अन्य व्यक्ति को वही ईमेल भेजना है तो क्या करेंगे भैया आप, फॉरवर्ड करेंगे, ठीक है, अग्रेषित, नब्बे का बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। प्रश्न नंबर इक्यानवे क्या है, इनमें से कौन संचार बाधा नहीं है? कम्युनिकेशन का बाधा कौन सा नहीं है? दार्शनिक, सी ऑप्शन राइट है इक्यानवे का। चले प्रश्न नंबर आपका 92 क्या पूछा गया, बानवे नंबर, इनमें से कौन सा संचार में तकनीक बाधा का उदाहरण है? कौन सा है? तो इंटरनेट की धीमी गति, डी ऑप्शन राइट है 92 का।
प्रश्न नंबर आपका 93 या तिरानवे नंबर प्रश्न, किसी क्षेत्र में वक्ता को संचार के लिए अपनी आवाज़ ऊंची करनी पड़ती है या माइक्रोफोन का उपयोग करना पड़ता है, तो जनता के बीच पब्लिक में, ठीक है, ये ऑप्शन राइट है तिरानवे का। चलें प्रश्न नंबर आपका चौरानवे क्या है, 94 नंबर प्रश्न है, प्रभावी संचार के लिए है, फॉर इफेक्टिव कम्युनिकेशन, तो क्या है ये, पहले दूसरे को सुने, ठीक है, सामने वाले को सुनना चाहिए पहले, सी ऑप्शन राइट है आपका। 95 नंबर प्रश्न क्या है, आपके व्यक्तित्व का 75% आधारित होता है, तो जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस होगा तभी, ठीक है, डी ऑप्शन राइट है आपका। अच्छा, इसको जज कैसे कर सकते हैं, जब स्वामी विवेकानंद ने भाषण दिया था बाहर में जाकर के, ठीक है, अच्छा, जब उन्होंने वहाँ पर गए थे तो उनके वेशभूषा को देख करके लोग उनका मजाक बना रहे थे, लेकिन जब उन्होंने बोलना शुरू किया तो एकाएक सब लोग रुक गए, ठीक है, उनकी, उनके जो भाषण दिए थे एक एक शब्द को अभी भी, ठीक है, लिखा गया है वहाँ पर। प्रश्न नंबर छियानवे क्या है, वक्ताओं को किसके पहले और बाद में रुकना चाहिए, तो इसका सही आंसर हमें नहीं मिला है, आप लोग कमेंट कर सकते हैं। प्रश्न नंबर संतानवे क्या है, छोटे-छोटे वाक्यों में जोर-जोर से बोलना दिखाता है, क्या यह दिखाता है, एग्रेशन, आक्रामकता दिखाता है, बी ऑप्शन राइट है। प्रश्न नंबर अंठानवे क्या है, भाषण के अंत में हम क्या करते हैं, समाप्त, ए ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर 99 क्या है, शब्द तनाव मुख्यतः बल देता है, तो जो शब्द तनाव होता है, हम जो शब्द बोलते हैं, डी ऑप्शन राइट है आपका निन्यानवे का। प्रश्न नंबर हंड्रेड क्या है, संचार में विश्लेषण के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं, पर पक्षानुराग है, सांकेतिकता है और वाक्य विन्यास है, ठीक है, तो ए और बी और सी हमारा करेक्ट है, देखेंगे कौन सा सही है। ए बी और सी हमारा ए में दिया है तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट है, ठीक है। हंड्रेड में से आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं कमेंट करके ज़रूर बता देंगे, ठीक है। अच्छा, इसे आगे ज़रूर शेयर कर देंगे दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप जितने लोगों ने मुझे सपोर्ट किया है, आप सभी लोगों को तहे दिल से धन्यवाद।